दोस्तों आप इसका एक शॉर्ट लुक देख सकते हैं, कितनी लाजवाब फिनिशिंग आई है, कितनी बेहतरीन फिनिशिंग आई है। दोस्तों आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल प्रॉपर तरीका जो भी बड़ी बड़ी दुकानों पे lamination की जाती है, हम आपको वो तरीका बताने जा रहे हैं दोस्तों। और इस तरीके को अपनाकर आप अपना पैसा बचा सकते हैं, अपना समय बचा सकते हैं, आप घर पर भी इजीली इसको अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आजकल मार्केट में बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग है ये डिजिट को बीच में करने का। हम आपको एक तरीका और बताते हैं। इस engrave lamination को हम इस हैंडसेट पे अप्लाई करने जा रहे हैं। नमस्कार प्रिय साथियों, स्वागत है आप सभी का एक और नई नॉलेजफुल वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मोबाइल के back panel पे, मोबाइल के back cover पे या back glass पे engrave lamination कैसे की जाती है। engrave lamination करने का सबसे आसान तरीका क्या है जिसको अप्लाई करके आप अपने मोबाइल के बैक पे घर पर भी इजीली आसानी से आप engrave lamination अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए दो तरीके से इम्पोर्टेंट है। एक तो ये कि आप इस वीडियो को देख के मोबाइल के back panel पे lamination करना सीख जाएंगे। दूसरा, आप अपने मोबाइल पे जो होने वाले स्क्रैचेज आप देख रहे हैं इनसे हमेशा के लिए छुटकारा पाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे कुछ समय हम मोबाइल को यूज कर लेते हैं कवर के अंदर, तो मोबाइल के बैक पे इस तरीके से स्क्रैचेज आ जाते हैं। तो इन स्क्रैचेज से सेफ्टी के लिए हम आपके लिए दोस्तों आज ये वीडियो लेके आए हैं। अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं तो आप अपने मोबाइल पे engrave lamination करने की ट्रिक आज आप जानने वाले हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना। देखिए फ्रेंड्स, जो आप ये lamination शीट देख रहे हैं इनको हम engrave lamination, emboss lamination बोलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, मार्केट में कुछ इस तरह की आपको lamination शीट्स मिल जाती हैं। दोस्तों इस वीडियो को हमने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले हम आपको बताएंगे मोबाइल पर engrave lamination अप्लाई करने के लिए हमारे पास क्या क्या टूल्स होने चाहिए। दूसरा हम आपको बताएंगे कि engrave lamination करने का प्रॉपर तरीका क्या है। और थर्ड पार्ट में हम आपको बताने वाले हैं कि engrave lamination की कटिंग कैसे की जाती है। ठीक है, प्रॉपर स्टाइलिश कटिंग, बिल्कुल बढ़िया डिजाइन में कटिंग आप किस तरीके से कर पाएंगे। तो दोस्तों चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पे जो हमारे पास टूल होना चाहिए, जो हमारे पास आइटम होना चाहिए, वो होता है क्लीनिंग जेल। इसको दोस्तों क्लीनिंग फ्लूइड भी कहा जाता है। ठीक है, सेकंड नंबर पे फ्रेंड्स इस तरह के कॉटन क्लॉथ हमारे पास होना चाहिए। थर्ड नंबर पे फ्रेंड्स आपके पास इस तरह का वाइपर होना चाहिए। इससे दोस्तों ये फायदा होता है कि lamination शीट के अंदर कहीं पर कोई भी हमारा बबल्स नहीं रहता है। दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही आसान शब्दों में हम आपको आज ये ट्रिक बताने जा रहे हैं। आप सभी भाइयों को ये वीडियो जरूर पसंद आएगी, ऐसी हम उम्मीद करते हैं, और आपको समझ में भी अच्छी तरीके से आने वाली है। हम दोस्तों बारीक से बारीक पॉइंट आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। ठीक है, और दोस्तों हमारे पास जो नेक्स्ट आइटम, जो टूल हमारे पास होना चाहिए lamination करने के लिए, lamination की कटिंग करने के लिए, तो इसको हम सर्जिकल ब्लेड बोलते हैं। ये आप ग्यारह नंबर की ब्लेड आप इसमें यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है इसका। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो हमारा नेक्स्ट टूल होने वाला है, आपके पास इस तरह की हीट गन, हॉट गन या हीट एयर गन होनी चाहिए। दोस्तों इस तरह की आप एसएमडी भी यूज कर सकते हैं। आपके पास कोई भी हीट देने का टूल हो तो उससे आप lamination इजीली कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर हम शॉर्ट वे में कहें तो हमारे पास ये सभी टूल lamination करने के लिए होने चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अब चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आपके पास मान लो इस तरह का कोई भी हैंडसेट है, ठीक है, इसके ऊपर आप engrave lamination, emboss lamination किस तरीके से अप्लाई करेंगे। देखिए, सबसे पहला जो हमारा स्टेप होने वाला है, आपको क्लीनिंग जेल को मोबाइल के back panel पे इस तरीके से, back glass पे इस तरीके से अप्लाई कर देना है, ठीक है। अप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके कॉटन क्लॉथ से आपको इस तरीके से इसको इजीली क्लीन कर लेना है, ताकि जो हमारे डस्ट के पार्टिकल है वो हमारे रिमूव हो जाएं और lamination हमारी बिल्कुल स्मूथ हो। आपको कॉर्नर पे भी इस तरीके से बिल्कुल आसानी से क्लीन कर लेना है, ठीक है। आप देख सकते हैं हमारा जो बैक है बिल्कुल शाइनिंग हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होने वाला है, आपके पास इस तरह की engrave शीट होगी। दोस्तों, मार्केट में इजीली मिल जाती है, आप कहीं से परचेज कर सकते हैं और अपने घर पर भी आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। इस engrave lamination को हम इस हैंडसेट पे अप्लाई करने जा रहे हैं। अब आप वीडियो ध्यान से देखना हम किस तरीके से इसको अप्लाई करते हैं। जो मेन काम की बात है वो अभी है, ठीक है। देखिए दोस्तों, हम कोई भी काम जो हमसे हो सके वो हम घर पर भी कर सकते हैं। अपना खुद का काम घर पर करना कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है। नई नई ट्रिक्स हमको रोजाना कुछ ना कुछ सीखना चाहिए और जितना कुछ हो सके कुछ नया करना चाहिए, ठीक है। हमको हमेशा दोस्तों पॉजिटिव सोचना चाहिए। देखिए दोस्तों, जो engrave शीट होती है, इसमें आप किसी भी एक कोने से इस तरीके से जो आप देखेंगे, एक वेस्ट पेपर आप देख रहे हैं जो व्हाइट कलर का, ये इसका वेस्ट पेपर है। ये lamination करने से पहले हमको इसको हटाना होता है, ठीक है। और दोस्तों जो दूसरी साइड आप देख रही हैं ब्लैक ब्लैक, इस साइड गम होता है, ठीक है। ये हिस्सा हमारे मोबाइल के back panel पे अप्लाई होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इसको रिमूव कर लें और रिमूव करने के बाद आप पोजीशन देखिए, आप इजीली समझिए। देखिए हमने ये जो हिस्सा है इसको मोड़ के इस तरीके से पकड़ लिया है। आप अच्छी तरीके से देखिए हमने किस पोजीशन में सीट को पकड़ा है, ठीक है। आपको क्या करना है, मोबाइल पर अप्लाई करने से पहले आपको एक आइडिया लेना है, बीचों बीच आपको हैंडसेट का एक आइडिया ले लेना है, ठीक है। और आप lamination को इस तरीके से दोस्तों हैंडसेट के बॉटम साइड से आप इस तरीके से lamination को, सीट को आप रख दीजिए, ठीक है। और आप नीचे से फिंगर के द्वारा इस तरीके से सीट को हल्का सा प्रेस कर दें, ठीक है। यहाँ पे स्टार्टिंग हो चुकी है, यहाँ पे हमारी सीट अप्लाई हो चुकी है। और दोस्तों इसके बाद में ये जो वाइपर हम काम में लेने वाले हैं, वाइपर को आप इस तरीके से रखिए, ठीक है। और कागज को आप इस तरीके से पकड़ के रखिए। ये देखिए, ये वाइपर को हम इस तरीके से स्लाइड करेंगे, थोड़ा सा प्रेस करके हम वाइपर को इस तरीके से स्लाइड करेंगे। अब देखिए, और जो हमारा ये कागज है ये इजीली अपने आप अलग होता चला जाएगा। इस तरीके से आप इसको इसको वाइपर के द्वारा प्रेस करके स्लाइड करके पूरा आगे तक पूरे पैनल पे आप इस तरीके से इसको अप्लाई कर देंगे। देखिए कितने बढ़िया तरीके से हमने इसकी बैक सीट को अप्लाई कर दिया है। दोस्तों वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा, इतना आज का हमें विश्वास है, और हम इससे भी अच्छे अच्छे वीडियो आप सभी के लिए लाते रहेंगे दोस्तों। दोस्तों आपके एक लाइक से हमको मोटिवेशन मिलता है, वीडियो बनाने का हमारे जो अंदर उत्साह है दोस्तों वो और बढ़ जाता है। अब आपने देखा किस तरीके से हमने engrave सीट को वाइपर के द्वारा इस पे अप्लाई कर दिया है। देखिए दोस्तों कई भाइयों के पास क्या प्रॉब्लम आती है, जो दोस्तों इसका ये डिजाइन है कई भाई मोबाइल के सेंटर में नहीं कर पाते। देखिए दोस्तों ये डिजिट को बीच में करने का हम आपको एक तरीका और बताते हैं। ये मोबाइल के दोनों साइड से बिल्कुल सेम सेंटर में आपका डिजिट आएगा। देखिए आप क्या करेंगे, जैसे कि मान लो ये मोबाइल है हमारा, तो आप इस engrave सीट को पहले पूरा निकाल के कागज से आप इसको नीचे रख लेंगे, ठीक है। और आप फिर मोबाइल को दोस्तों इस सीट पे चारों कॉर्नर मैच करते हुए आप इस तरीके से रख सकते हैं, ठीक है। और ऐसे रखने के बाद में फिर आप वाइपर के द्वारा ऐसे रैप कर देंगे। अब दोस्तों ये हमारे back glass पे तो ये हमारा जो engrave lamination है ये अप्लाई हो गया है। अब इसके दो तरीके हैं, आप चाहें तो यहाँ से भी इसको कट कर सकते हैं, वो दोस्तों आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है आप कैसे पसंद करते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आगे जो ये क्रोम है इस क्रोम को भी पूरा कवर करें, ठीक है, जो आप ये मिडिल देख रहे हैं इसकी, अगर इसको भी आप पूरा कवर करना चाहते हैं तो उसका तरीका भी हम आपको इस वीडियो में आगे बताने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों अब इस प्रोसेस के लिए हम एसएमडी का यूज करने जा रहे हैं। दोस्तों आपको हीट एक आइडिया के अनुसार एक एवरेज हीट कर लेनी है, ज़्यादा हीट आपको नहीं करना है। ज़्यादा हीट करेंगे तो दोस्तों जैसे ही आप इस सीट को खींचेंगे तो दोस्तों हमारी ये सीट ब्रेक हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए आपको इस तरीके से दोस्तों आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल प्रॉपर तरीका जो भी बड़ी बड़ी दुकानों पे lamination की जाती है हम आपको वो तरीका बताने जा रहे हैं दोस्तों। और इस तरीके को अपनाकर आप अपना पैसा बचा सकते हैं, अपना समय बचा सकते हैं, आप घर पर भी इजीली इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों इस तरीके से अब जो कॉर्नर है, कॉर्नर पर आप हल्का सा ऐसे इसको बेंड कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। आप इसको ज्यादा ना खींचें, अगर कॉर्नर से आप ज्यादा खींचेंगे तो दोस्तों lamination हमारी यहाँ से ब्रेक हो जाएगी, अलग हो जाएगी, ठीक है, और सीट हमारी खराब हो जाएगी। फिर आपको दूसरी सीट इस पर अप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स आप इसको हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से आप बेंड करते जाइए, ठीक है। दोस्तों सबसे ज़्यादा आपको जो दिक्कत आती है वो कोने से आती है कि कोने पे lamination सही तरीके से बैठ नहीं पाती है, तो आपको हल्का हल्का हीट करना है, ज़्यादा हीटिंग नहीं रखनी है। और इस तरीके से आप इसको कम प्रेशर के साथ में खींचना है, ज़्यादा जोर से नहीं खींचना है। अगर आप जोर से खींचेंगे तो lamination की सीट हमारी ब्रेक हो जाएगी और lamination सीट हमारी खराब हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से फिनिशिंग के साथ में, ये देखिए दोस्तों इसको खींचने के बाद आप इसको इधर डिस्प्ले की साइड में ऐसे ऐसे दबा दें, ठीक है। अब दोस्तों जो हमारा ये हिस्सा है इस पे भी आप सेम वही तरीका अपनाएंगे इस तरीके से।
ये देखिए, ठीक है, आप देख सकते हैं। ऐसे करने के बाद में आप इस पर एक बार फिंगर ऐसे स्लाइड कर दें ताकि अच्छी तरीके से सेट हो जाए, ठीक है। अब दोस्तों जो हमारा बॉटम का साइड है, बॉटम के साइड पे भी आप सेम इस तरीके से ही lamination करेंगे। ऐसे आप हल्के हल्के इस पर एयर देंगे ताकि हमारी lamination सीट थोड़ी सी नरम हो जाए, ठीक है, और हमको बैंड करने में आसानी मिले। ये देखिए, ये जो कोने पे आप देख रहे हैं, कोने पे आपको ज़्यादा जोर से नहीं खींचना है, बस आप ये ट्रिक्स ध्यान में रखिए तो lamination आप किसी भी मोबाइल पे, किसी भी गैजेट्स पे आप इजीली कर सकते हैं। सेम प्रोसेस अपना के आप अपने किसी भी मोबाइल पे lamination कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, इसको आप हल्का सा ऐसे खींच लें और इधर गिलास की साइड में आप हल्का से इसको चिपका दें। अब इसका जो ये कॉर्नर आप देख रहे हैं, जहाँ पे आपको इस तरीके से दोस्तों ये जो यहाँ से थोड़ी सी lamination हमारी आपको बैंड दिख रही है, इसको आपको इस तरीके से हल्का सा खींच के यहाँ पे गिलास पे लगा देना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कॉर्नर हमारा बिल्कुल स्मूथ हो गया है, ठीक है ना। दोस्तों ये ट्रिक्स आपको हम बारीक बारीक ट्रिक्स बता रहे हैं इस वीडियो में। ये देखिए, अब देखिए हमारा एक कॉर्नर बच गया है, इस कॉर्नर पे भी हम इस तरीके से आपको एसएमडी को ऐसे हैंडल को मूव करते रहना है। एक जगह अगर आप करेंगे तो बॉडी बैंड हो सकती है, हमारा बॉडी का जो प्लास्टिक हिस्सा है वो दोस्तों बैंड हो सकता है, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया lamination होती जा रही है, आप देखिए दोस्तों हैंडसेट की पूरी लुक ही चेंज हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, आप इसका एक शॉर्ट लुक देख सकते हैं। पहले भी हमारे हैंडसेट पे क्या लुक था और engrave lamination करने के बाद हमारे हैंडसेट पे क्या लुक आ गई है। अगर आपको ये लुक पसंद आ रही है दोस्तों एक लाइक जरूर करें। अगर आपकी कोई भी कमेंट है, कोई भी आपकी इंक्वायरी तो आप हमें कमेंट जरूर कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपके लाइक का और आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। दोस्तों इस वीडियो से जरूर आपने कुछ नया सीखा होगा। अब दोस्तों हम इसमें आपको एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट ट्रिक बताने वाले हैं, ठीक है। अब जो इसकी आपने lamination यहाँ तक रैप करना तो सीख लिया कि मोबाइल के बैक पे आप कैसे रैप करेंगे, लेकिन जो अभी मेन चीज है इस पे फिनिशिंग कैसे आएगी वो अभी आपकी वीडियो में बची हुई है, वो हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो वीडियो आप ध्यान से देखिए। वीडियो में आपसे हम दोस्तों मुश्किल से पाँच से दस मिनट मांगते हैं और उसके अंदर हम आपको बहुत कुछ बताते हैं, आप सभी के वो चीज़ काम आने वाली होती है, ठीक है ना। आप इस तरीके से कैमरे के चारों तरफ भी हिट करके इस तरीके से आप फिंगर से इसको सेट कर सकते हैं। जो फिंगर है आप देख रहे हैं इसको आप इस तरीके से सेट कर दीजिए, ठीक है। lamination पूरी हमने इस पर लगाने के बाद में एक बार आप हम इसके चारों कोनों पे हल्के हल्की एयर दोबारा दे के इसको इस तरीके से बैठा देंगे, ठीक है, ताकि हमारी lamination उखड़ने के चांस बहुत ही कम हो जाते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, हीट आपको कम रखनी है, हीट ज़्यादा नहीं रखेंगे। अगर आप हीट ज़्यादा रखेंगे तो हमारी lamination खराब हो जाती है। तो दोस्तों अब हमारा एसएमडी वाला जो हीट एयर ब्लोअर वाला जो काम था वो फिनिश हो चुका है।
अब हमारी इसकी बारी है इसकी कटिंग की, इसकी फिनिशिंग की, ठीक है। engrave lamination की कटिंग कैसे करते हैं, इसके अंदर हमने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया था कि इस तरह की आपको सर्जिकल ब्लेड यूज करनी है, ठीक है। आप नॉर्मल शेविंग ब्लेड बिल्कुल यूज ना करें दोस्तों, उससे फिनिशिंग भी नहीं आती है और आप बॉडी पे कट मार सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसा आपको सुटेबल लगे उस तरीके से आप पकड़ सकते हैं मोबाइल को, ठीक है। देखिए आपको सर्जिकल ब्लेड कहाँ पे लगानी है, इसको हम तरीका बताने जा रहे हैं, ध्यान से देखिए। देखिए दोस्तों आपको ब्लेड कहाँ पे लगानी है, जो हमारी ये मिडिल है और जो फ्रेम है, फ्रेम के बीच में आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक अलग से ही ये जो गैप आपको दिखाई देगा, ठीक है। ये देखिए हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए दोस्तों इस गैप के अंदर आपको इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से आपको सर्जिकल ब्लेड को स्लाइड करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों कितने इंपॉर्टेंट ट्रिक और कितना महत्वपूर्ण बात हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए बनाया जाता है और आप हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ नया सीखते रहें, बस हमारा यही उद्देश्य है। आप सभी भाइयों का प्यार ऐसे ही मिलता रहे दोस्तों, और हमें कुछ भी नहीं चाहिए। ये देखिए, ठीक है, आप देख रहे हैं हम ब्लेड जहाँ चला रहे हैं यहाँ पे दोस्तों एक अलग ही गैप होता है, ठीक है। आप इसकी कटिंग यहाँ से भी कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगे तो आप यहाँ से भी कटिंग कर सकते हैं। तो ये देखिए अभी दोस्तों जब इसकी कंप्लीट कटिंग हो जाएगी ना, तब आप इसकी एक बार लुक देखना दोस्तों, आप खुद कहेंगे कि lamination बहुत ही अच्छी क्वालिटी की हुई है। दोस्तों कटिंग हम आपको ऐसी करके दिखाएंगे जैसी मशीनों के द्वारा होती है। आजकल जो प्लॉटर मशीनें आती हैं lamination कटिंग करने के जो काम आती हैं दोस्तों, वैसी ही कटिंग हम आपको इस तरीके से करके दिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए आपको ज़्यादा ब्लेड को ज़्यादा दबाव नहीं देना है, एक हल्के हाथों से आपको ब्लेड इस तरीके से मूव करते रहना है, स्लाइड करते रहना है। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को देख के आप अपने किसी भी मोबाइल पे lamination इजीली कर सकते हैं। इस तरीके से आप जहाँ पे आपको इसको गैप दिख रहा है वहाँ पे आप पूरा कटिंग कर लें। हमने पूरा राउंड करके इसका कटिंग कर लिया है, ठीक है। ब्लेड से कट मारने के बाद में एक्स्ट्रा हमारी सीट है, इसको हम रिमूव कर देंगे। देखिए इस तरीके से कट मारने से दोस्तों ये अलग हो जाती है हमारी सीट, ठीक है। ये जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा सीट है ना, इसको हम अलग कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब दोस्तों आप देखिए फिनिशिंग देखिए आप कितनी लाजवाब फिनिशिंग आई है, कितनी बेहतरीन फिनिशिंग आई है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हमने आप सभी व्यूअर्स भाइयों के लिए आज ये वीडियो बनाई है। आप सभी को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। अब देखिए कॉर्नर पे कटिंग करने के बाद में अब दोस्तों जो हमारे इसके मेन मेन पॉइंट है इनको हम कटिंग कर लेंगे, ठीक है। देखिए इस तरीके से जो आपको इसका गैप दिखाई दे रहा है lamination सीट में, इस तरीके से आप फिंगर को पहले कटिंग कर लेंगे। इसमें जहाँ पे आपको गैप दिख रहा है वहाँ पे आप हल्के हाथों से ब्लेड चलाएंगे इस तरीके से, और नीचे से आप सेट को मूव करते रहिए, ठीक है। और इजीली आप इस तरीके से ब्लेड से कट करते रहिए, ठीक है।
ये देखिए दोस्तों, अब आप इसको हल्के हाथों से इस तरीके से रिमूव कर लेंगे यहाँ से lamination सीट को, ठीक है। देखिए दोस्तों engrave जो हम आपको बता रहे थे, देखिए आपको इनके जो डिजिट हैं आपको एक अलग ही उभार में दिखेंगे, ये अलग से उकेरे हुए दिखेंगे आपको, ठीक है। इसका मतलब engrave होता है, Emboss स्क्रीन होता है, ठीक है। दोस्तों आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, इसलिए हमने आपके लिए वीडियो बनाई है ताकि आप सभी भाई भी lamination करना सीख सकें अपने मोबाइल पे और अपने मोबाइल को स्क्रैच से बचा सकें, ठीक है। ये देखिए अब हम इसकी कैमरे की कटिंग करने जा रहे हैं दोस्तों। इसमें एक अलग ही जगह गैप आपको दिखेगा lamination में, वहां पे आपको ब्लेड चलानी है, ठीक है। और ब्लेड आपको हल्के हाथों से चलानी है, अदरवाइज आप अपने back panel को जो फाइबर का होता है उस पर आप स्क्रैच कर लेंगे, ठीक है। और बिल्कुल आराम से इस तरीके से, ये देखिए अब जो एक्स्ट्रा जो कटी हुई lamination सीट है इसको हम रिमूव कर देंगे, ये देखिए, ठीक है। दोस्तों हमने फिंगरप्रिंट का कटिंग कर लिया है, कैमरे कटिंग कर लिया है, और यहाँ पे जो हमारा फ्लैश का होता है, ठीक है, ये भी हम सेम तरीके से कट कर लेंगे। अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा हैंड फ्री जैक है, इसको आप देखिए दोस्तों, अगर वैसी ब्लेड आप यूज करेंगे, अगर आप इसमें सेविंग ब्लेड यूज करेंगे तो इसकी कटिंग आप प्रॉपर नहीं कर पाएंगे। देखिए यही तो काम होता है यहाँ पे दोस्तों, अनुभव बोलता है। देखिए इस तरह की अगर आप ब्लेड यूज करेंगे तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इसमें इंसर्ट करके हैंड फ्री जैक को आप इस तरीके से राउंड शेप में घुमाते हुए, तो इस तरीके से आप हैंड फ्री जैक पर जो lamination लगी हुई उसको आप कट कर लेंगे। इसके अलावा दोस्तों आप माइक के जो होल है इनको भी आप सेम तरीके से कट कर लेंगे। फ्रेंड्स कैमरा अचानक से स्टॉप होने की वजह से हम ये पार्ट्स रिकॉर्ड नहीं कर पाए हैं। हम आपको बता दें सेम तरीके से आपको इस तरीके से ब्लेड इंसर्ट करके आपको ये होल क्लियर कर लेना है, ठीक है। आपको ज़्यादा इस पर दबाव नहीं डालना है, ज़्यादा आपको प्रेशर के साथ में होल कटिंग नहीं करनी है। इससे क्या होगा दोस्तों, अगर ज़्यादा प्रेशर से आप होल कटिंग करेंगे तो आपकी जो बॉडी है, जो प्लास्टिक पार्ट्स है, वो भी इसके साथ में कट हो जाएगा। इस तरीके से आप जो चार्जिंग जैक है ये भी आप सेम तरीके से ऐसे इस तरीके से आप ब्लेड को घुमाते हुए चार्जिंग जैक के ऊपर भी जो लगा हुआ lamination है इसको आप रिमूव कर लेंगे, ठीक है। दोस्तों जो जो आप ये स्पीकर के होल हैं इनकी कटिंग के दो ऑप्शन होते हैं। आप चाहें तो पूरी सीट को इस तरीके से लॉन्ग में कट कर सकते हैं, ठीक है। और आप चाहें तो सेपरेट सेपरेट जो होल हैं इनको आप इस तरीके से कट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपने देखा कि किस तरीके से मोबाइल पे आसान तरीके से engrave lamination की जाती है। engrave lamination करने का हमने दोस्तों आपको एक प्रॉपर तरीका बताया है। अब दोस्तों आप मोबाइल की जो फिनिशिंग है, जो लुक है, वो आप देख सकते हैं। दोस्तों इस तरीके को अपनाकर आप भी अपने किसी भी मोबाइल पे जो engrave सीट है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इस वीडियो से कुछ भी आपको नया, कोई भी नई ट्रिक आपको सीखने को मिली हो, तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर करें। दोस्तों इस तरह के नए नए टेक्निकल वीडियो, ट्रिक्स वाले वीडियो हम हमारे चैनल पर हमेशा अपलोड करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप सभी से एक और नई नॉलेजफुल टेक्निकल इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।